दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूँ आपका साथी, आपका दोस्त। मेरा नाम है PRIYANSHU JHA। दोस्तों, वैसे तो हर रविवार को मैं YouTube पे लाइव होता हूँ आप सभी के साथ में पिछले स-, कई सालों से, पर, अ, इंस्टाग्राम पे आप सभी के ढेर सारे प्यार और ढेर सारे सवालों के बाद, अ, मुझे काफ़ी सारे सवाल आए हैं और रोज़, अ, सैकड़ों की, अ, तादाद में कॉल्स भी आती हैं मेरे WhatsApp पे, और आप सभी के जो सवाल होते हैं तो मैंने सोचा कि आप सभी के सवालों के जवाब देने के लिए क्यों ना मैं लाइव आ जाऊँ। तो दोस्तों, मैं आपके साथ में लाइव हूँ आपके सवालों के जवाब देने के लिए। दोस्तों, तो हम आपके साथ हैं, आपसे बातें करेंगे, आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। अम, अधिकतर जो साथी हैं मेरे, वो उन्होंने, अ, जो हमारा ब्राज़ील के बारे में जो वीडियो देखा, उससे संबंधित सवाल हैं लोगों के। लोगों के सवाल हैं कि हम कैसे, अ, ब्राज़ील जाएँ और ब्राज़ील जाकर के, अ, वहाँ पे काम करें और, अ, या फिर हम ब्राज़ील में रहें, ऐसा कौन सा कानून है, क्या ये वाकई लीगल है या नहीं है। तो ये सबसे ज़्यादा आप सभी के सवाल हैं कि क्या ये कानूनी, अ, सच है और ऐसा किया जा सकता है, क्या ऐसे प्रावधान भी हैं या नहीं है। तो, अ, इन सभी सवालों के जवाब देने की मैं आपको एक साथ में कोशिश करूँगा। वॉइस सही आ रही है आप सभी को या नहीं आ रही है, आप मुझे बताइए। सही आ रही है वॉइस, कैसी आ रही है हिमांशु मुझे बताओ, वॉइस ज्यादा हो रही है कि कम हो रही है? तो मुझे जरूर बताइए, तो कि उस हिसाब से मैं आपके साथ में, अ, आपको बात करूँ। क्या वॉइस ज्यादा हो रही है या कम हो रही है, मुझे बस एक बार क्लियर फिर से लिख के बताइएगा मुझे। वॉइस चेंज हो गई मतलब ठीक आ रही है या नहीं आ रही है, गुड है या नहीं, क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा हूं। कुछ लोग कह रहे हैं अच्छी और कुछ लोग कह रहे हैं अच्छी आवाज नहीं। प्रॉपर है ना, ठीक है, सही आ रही है, ठीक है भाई। तो, अ, देखिए, मेरा आज नाउ इट्स बेटर, वो सेम ही है दोस्तों, जो वॉइस है एक ही है। आप कहें तो मैं माइक निकाल सकता हूँ, मैंने माइक निकाल दिया। अगर आप कहें तो मैं माइक निकाल के आपसे बातें कर सकता हूं। तो माइक निकाल के ज्यादा अच्छी है या फिर विथ माइक अच्छी है? अभी बिना माइक के है, अभी बिना माइक के अच्छी है, बताएँ मुझे। बिना माइक के अच्छी, हिमांशु बताओ भला यार भाई, बिना माइक के अच्छी है या विथ माइक अच्छी है?
मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कोई विथ माइक। चलो ठीक है, विथ माइक करता हूँ मैं। चलो मैं माइक के साथ में हूँ आपके साथ में, और माइक के साथ मैं बात करूँगा। तो दोस्त आ, मेरा आज का जो मकसद है वो क्या है? वो आज का मकसद है कि मेरे पास रोज सैकड़ों की, हजारों की तुलना में क्वेश्चंस भी आ रहे हैं और कई लोगों के साथ में मुझे, कई लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा कि मैंने जो ब्राजील के बारे में वीडियो बताया तो क्या वो वीडियो सही है? क्या वाकई ऐसा कानून है? क्या ऐसे प्रावधान है कि ब्राजील में इतनी जल्दी से पासपोर्ट मिल जाता है? तो क्या ये कानूनी है? एक तो ये बात है। दूसरी बात, लोग मुझसे पूछ रहे हैं क्या वाकई ये संभव है या नहीं? तीसरा सवाल लोगों का है कि क्या वाकई ब्राजील में रहा जा सकता है? क्या वहां जान तो नहीं चली जाएगी? अधिकतर लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि ब्राजील में जान तो नहीं चली जाएगी और जाने के बाद में कोई खतरा तो नहीं हो जाएगा, तो वो सभी के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले पता नहीं इंस्टाग्राम में इसे लाइक करना कहते हैं या जो भी करना कहते हैं वो भी कर दीजिएगा साथ में, और आपके कोई कमेंट्स हो तो मुझे लिखिए, है ना। और मैं आपको बताता हूं, तो एक तो ब्राजील के बारे में क्या क्या बातें हैं, क्या सवाल है और क्या प्रैक्टिकल है। देखो दोस्त, आपको पता है जो लोग मेरे पुराने साथी हैं, पुराने दोस्त हैं, जो कई सालों से मुझे जानते हैं, आप सभी को पता है एक तो मैं यूट्यूब मेरा जो चैनल है बिग बॉयज लाइफ, आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर मैं हर रविवार को भारतीय समय अनुसार शाम को सात बजे मैं लाइव होता हूं आपके सभी सवालों के लिए। तो अगर किसी को रेगुलर मुझसे कोई बातें करनी है तो आप मुझे यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हैं और शाम को सात बजे हर रविवार को मुझे देख सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि क्या जो दूसरा सवाल लोगों ने मुझसे पूछा कि क्या मैं जो बातें बता रहा हूं वो, देखिए मैं आपको बहुत सारे देशों के बारे में जानकारी नहीं बताता, मैं आपको बहुत सारे देशों का मुझे नॉलेज भी नहीं है, लेकिन जिन देशों में वाकई मेरे, या तो मैं खुद रहता हूं, जैसे मैं बेलारूस में रहता हूं तो मैं बेलारूस के आपको बताता हूं। आपको आपने देखा होगा मैं बेलारूस में रह के यूक्रेन या रशिया के बारे में नहीं बताता, या लिथुआनिया पोलैंड के बारे में नहीं बताता, भले वो मेरे नजदीक क्यों ना है, लेकिन जहां का मुझे सच में अनुभव होगा मैं उसका बताऊंगा। जैसे मैं अभी आपको ब्राजील का बता रहा हूं तो वाकई मेरे ब्राजील में संबंध है, कनेक्शंस हैं, इसलिए मैं आपको बता पा रहा हूं जहां के बारे में मुझे 101% बातें पता है। सबसे पहला सवाल आपका कि क्या ब्राजील सेफ है? देखो दोस्तों, ब्राजील के कई ऐसे शहर हैं जिसमें आ, मुझे लगता है कि पांच से दस के बीच में अच्छे शहर। ब्राजील बहुत बड़ा देश है, भारत से लगभग ढाई से तीन गुना बड़ा है, और ब्राजील में आप ये समझेंगे कि लगभग लगभग पांच से लेके दस के बीच में, पांच तो कंफर्म मैं कह सकता हूं, ऐसे अच्छे शहर हैं बड़े जो बहुत ही सुरक्षित हैं। ठीक है, तो ऐसे जो सुरक्षित शहर हैं उनमें आप रह सकते हैं और काम भी कर सकते हैं और जिंदगी भी बिता सकते हैं। और जिनमें से वन ऑफ द जो सुरक्षित सिटी सिटी है, वहाँ पे मैंने अपना प्रोजेक्ट शुरू किया हुआ है। लेकिन ये ज़रूर याद रखिए कि ये शहर बाकी शहरों की तुलना में महँगे ज़रूर हैं। महँगे होने का फ़ायदा यह है कि जितने भी ब्राज़ील के जितनी भी सेलिब्रिटीज़ हैं, बड़े लोग हैं, ये सभी यहाँ पे अपने घर लेके रखे हैं और ये लोग इन शहरों में रहते हैं। ये शहर यूरोप से के शहरों से भी ज़्यादा सुरक्षित माने जाएँगे। कोई क्राइम की तकलीफ नहीं है, आप कुछ भी लोग हमने देखा है और पहले भी मैं मैं भी ऐसा ही समझता था कि ब्राज़ील सुरक्षित नहीं है, क्योंकि इंटरनेट पे हम जो वीडियोस देखते हैं उसमें हम देखते हैं कि कोई फ़ोन छीन रहा है, कोई गले की चेन छीन के जा रहा है, कोई गोलियाँ चल रही हैं। तो दोस्तों ये जो बात है ये ब्राज़ील के सभी शहरों के लिए नहीं है। हाँ, कुछ शहर खतरनाक हैं, मैं मैं खुद भी उन पर नहीं गया हुआ हूँ। मैं उन्हीं शहरों में जा रहा हूँ जो सुरक्षा के हिसाब से मेरी टीम ने मुझे बताया है और वो जिन शहरों में मैं गया हूँ वो सभी शहर पूरी तरह सुरक्षित हैं। इनफैक्ट यूरोप के जो कई देशों की तुलना में भी बहुत सुरक्षित। हाँ, बेलारूस एक्सट्रीम लेवल पे सेफ्टी है, बेलारूस जैसी बात नहीं है, लेकिन फिर भी ये बहुत सुरक्षित है। आप अपने फ़ोन के साथ में आप जा रहे हैं, कोई तकलीफ नहीं है। आपने चेनें पहनी है, अंगूठियाँ पहनी, मैंने ये नहीं उतारे हैं। जबकि मैं पेरू में था तो मुझे ये सभी अंगूठियाँ उतार करके रखनी पड़ी थी। मैं बाहर जब भी जाता था तो ये सभी उतार करके और चेनें उतार के जाता था। लेकिन ब्राज़ील के इन शहरों में मुझे कुछ भी उतार के जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और कोई परिवार के साथ भी मैं बाहर घूमता हूँ, मुझे कोई तकलीफ नहीं हुई। तो सबसे पहली बात, मैं आपको कोई ऐसी अनुभव नहीं बता रहा हूँ कि मैं कहीं कभी ब्राज़ील गया ही नहीं हूँ और मैं आपको ये बातें बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मैं खुद ब्राज़ील में परिवार के साथ घूम चुका हूँ और फिर मुझे जो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि हाँ, ब्राज़ील में कई ऐसे शहर हैं जो कि बिल्कुल सुरक्षित हैं और वहां पे आप जाके रह भी सकते हैं और काम भी कर सकते हैं। काम की बात ये करूं कि भाई इन शहरों में मैंने मैं गया और मैंने देखा कि एक भी इंडियन रेस्टोरेंट नहीं है, एक भी इंडियन फूड ट्रक तक नहीं है, कुछ भी नहीं, इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, नेपाली कुछ भी नहीं है। और बड़े शहर हैं और टूरिस्ट की कोई कमी नहीं है, फूड ट्रक और ब्राज़ील में छोटे बिजनेस खोलना ज़्यादा आसान है, है ना, क्योंकि बेलारूस की तरह एक्सट्रीम सर्दी नहीं पड़ती तो आपको कम टेक्निकल सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, है ना। तो ये एक बात है ब्राज़ील में। अगर वो जो लोग जिनको छोटे बिजनेस करने हैं, ऐसे बीच सिटीज़ में आप कर सकते हैं, फूड ट्रक जैसी कोई चीज़ शुरू कर सकते हैं और बहुत अच्छे से चला भी सकते हैं। एक तो ये बात हो गई। सुरक्षा की बात का जवाब आपको मिल गया कि हाँ ये सुरक्षित है, कोई तकलीफ की बात नहीं है सेफ्टी के मामले में। दूसरी बात आपकी जो है कि क्या वहां पे छोटे बिजनेस शुरू किए जा सकते हैं? बिल्कुल शुरू किए जा सकते हैं। तीसरी बात, ब्राजील की करेंसी क्या है? ब्राजील की जो करेंसी है, एक डॉलर पे पांच रियाइस होते हैं, रियाल और मल्टीपल होता तो रियाइस कहते हैं उन्हें। तो एक डॉलर में पांच होते हैं। एक डॉलर पचासी का है, पचासी को पांच से भाग दे दीजिए तो आप अंदाजे से आप समझ लीजिए कि क्या उसका कीमत है, मतलब एक डॉलर में पाँच रियाइस के आसपास होते हैं। तो करेंसी भी कोई उतनी गिरी हुई नहीं है। तो एक तो मजबूती आपको ये भी मिलेगी। तीसरी जो बात है, जो मैं आपको हैक बताने वाला हूँ जिंदगी के बारे में, कि मेरे वो साथी ब्राजील का जो रुख करना चाहते हैं वो कौन करें। देखिए, जिंदगी में हर किसी के पास, हम क्या कर रहे हैं अभी, हम अंधाधुंध लोगों को फॉलो कर रहे हैं। एक ट्रेंड आता है हमारे यहाँ, मैं छोटे से गांव का रहने वाला हूं, हमारे यहाँ गांव में ऐसा होता था कि उस जमाने में ना वो चलता था, आप कहते हैं एक आदमी ने शुरू किया कि S T D P C O, तो सभी ने S T D P C O शुरू कर लिया। एक आदमी ने फोटोकॉपी की दुकान शुरू की तो सभी ने फोटोकॉपी की दुकान शुरू कर ली। एक आदमी ने मोबाइल एक्सेसरीज की दुकान शुरू की तो सभी ने मोबाइल एक्सेसरीज की दुकान शुरू कर दी। तो वैसे ही एक आदमी कहीं निकल जाता है तो सभी उसके पीछे पीछे निकल, उनको ये नहीं पता कि वो चीज उनके लायक है या नहीं है, उनको ये भी नहीं पता कि वो जहां जाने वाले हैं वहां उनकी जिंदगी बनने वाली है या नहीं बनने वाली है। तो आपको अगर एक तो सबसे पहले अगर आप अपने देश में रह रहे हैं तो उससे अच्छी कोई बात नहीं। और भाइयों, सबसे पहले मैं आप सभी को महाशिवरात्रि की शुभकामनाएं देता हूं और आप सभी को महाशिवरात्रि के पावन पर्व पे बहुत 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 शुभकामनाएं। और भगवान शंकर आप सभी पे कृपा बनाए रखें और आप सभी की जो ख्वाहिशें हैं, आप सभी की जो इच्छाएं हैं वो पूरी करें, आपको सुदबुद्धि दें, सन्मति दें और आप पे कृपा बना के रखें। तो शिवरात्रि की सब सभी को शुभकामनाएं आप सभी को साथियों। और साथ में मैं आपको ये बता दूं कि जो सबसे सब महत्वपूर्ण बातों में से एक है, महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि ब्राजील का रुख किसे करना चाहिए। ब्राजील का रुख उसे करना चाहिए जो एक तो एक्सट्रीम ठंड नहीं चाहता, वो ये चाहता है कि उसको भारत जैसा ही मौसम मिले, बैलेंस्ड, मतलब ज्यादा बर्फ न गिरे। दूसरी बात यह है कि एक बड़े देश में जाना चाहता है, थोड़ा वो अमेरिका के के जोन में ज्यादा रहना चाहता है यूरोपियन जोन की तुलना में। चौथी जो सबसे बड़ी बात है कि ब्राजील के विशेष प्रोग्राम के अनुसार आप ब्राजील में अगर आप उन सभी चीजों को खरे उतरते हैं और अच्छे वकील का सपोर्ट लेते हैं, ये दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो आपको दो से तीन महीने में ही ब्राजील का पीआर मिल जाता है। पीआर की बात कह रहा हूं मैं, आपको टीआरपी नहीं कह रहा हूं। तो आपको ब्राजील का पीआर मिल जाता है। और पीआर जो होता है आपको पता है कि जिंदगी भर के लिए वैलिड होता है आपके पास अगर वो टर्म्स एंड कंडीशन है तो, और कार्ड ही बनता नौ साल का है पीआर का, तो आपको पीआर मिल जाएगा ब्राजील का। और पीआर के बाद आपको पता है किसी वर्क परमिट की जरूरत नहीं पड़ती काम करने के लिए, और आपको जो भी सुविधाएं लोकल नागरिक को मिल रही होती हैं, चाहे स्वास्थ्य की हो, चाहे शिक्षा की हो, चाहे जो भी चीजें हैं, वो सभी लगभग आपको मिलती हैं, दो तीन चीजों को छोड़ के, जैसे आप वोट नहीं दे सकते और वो सभी चीजों को छोड़ करके। तो ब्राज़ील आपको दो से तीन महीने में पीआर दे देता है, एक तो सबसे बड़ी बात। और पीआर के बड़ी मजबूती आपको पता है किसी भी देश का हो, और उसके बाद आपको कई सारे देशों के वीजा अप्लाई करने में भी मदद होती है और बहुत सारी चीजें होती हैं, आप खुद ही पढ़ सकते हैं और आप समझदार हैं। और उस विशेष परिस्थिति में अगर उस पीआर के बाद आप एक साल ब्राजील में कंटिन्यू रहते हैं, एक साल का मतलब उस एक साल में नौ महीने आपका स्टे हो, आप आना जाना जरूर कर सकते हैं, कोई आने जाने में मना ही नहीं है, आप घूमने जा सकते हैं, लेकिन आप अगर उस एक साल में तीन महीने से बाहर आपने ज्यादा नहीं रहना है, मतलब टोटल जो स्टे बाहर का है आपका, तो आप एक साल के अंदर में, आप एक साल पूरा होते ही आप ब्राजील की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं नेचुरलाइजेशन के बाद। और अगर आप नेशनलिटी अप्लाई करते हैं मेरे दोस्त, तो फिर आप आपको जो जब ब्राजील का पासपोर्ट मिल जाता है, और ब्राजील का पासपोर्ट इतना मजबूत है कि मुझे लगता है कि 11 या वर्ल्ड के 11 या 13वें नंबर पे इसका पासपोर्ट आता है। पूरा यूरोप वीजा फ्री है ब्राजील के लिए, और यूके भी वीजा फ्री है। आप गूगल कर सकते हैं ब्राजील के पासपोर्ट की रैंकिंग। और साथ में आपको ये बता दूं मैं कि ब्राजील बड़ा बैलेंस्ड देश है। बैलेंस देश है इसलिए कि ब्राजील ईस्ट और वेस्ट दोनों को, तो आपने देखा होगा जिन देशों को यूरोप में वीजा फ्री है उनको रशियन कंट्रीज वीजा नहीं लगता है, वीजा फ्री नहीं होता है, और जिनको रशियन कंट्रीज में वीजा फ्री है उनको फिर यूरोप का नहीं होता। जैसे बेलारूस के साथ में उसे रशियन जोन में पूरा वीजा फ्री है, लेकिन फिर उनको यूरोप का वीजा लेना पड़ता है। लेकिन ब्राजील बड़ा ही बैलेंस्ड है और ब्राजील के पासपोर्ट पे यूरोप शेंगेन जोन के साथ साथ में आपको रशिया का भी वीजा फ्री मिलता है, बेलारूस का भी वीजा फ्री मिलता है, और ये एक बहुत बड़ी मजबूती की बात है। तो दोस्तों ये दो चीजें हैं। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि ब्राजील पहुंच करके आपको बहुत पैसे, देखो मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं सर ब्राजील में जॉब दिला दो। देखो दोस्त, मैं जॉब दिलाने का काम नहीं करता हूं, ना मैं कोई वर्क परमिट सेल कर रहा हूं, मैं ना कोई वर्क परमिट सेल कर रहा हूं, ना मैं आपको कोई जॉब दिलाने की बात कर रहा हूं, नौकरी दिलाने की बात कर रहा हूं, है ना। हाँ, अगर आपको पीआर मिल जाता है तो आपको किसी वर्क परमिट की जरूरत ही नहीं पड़ती, है ना। और जो सबसे बड़ी बात है वो याद रखिएगा कि आपने पीआर लेना है उस कंडीशन को फॉलो करते हुए, और आप अगर पीआर लेते तो किसी वर्क परमिट की जरूरत नहीं। लेकिन आप ये जरूर ये सोच के आइए कि अगर ब्राजील में आप रातों रात अमीर बनने के लिए आना चाहते हैं, है ना, तो वो जरूरत नहीं है, मतलब उस विचार में मत आइएगा। आप रातों रात अमीर बनने के चक्कर में मत आइए। ब्राजील में तनख्वाह इतनी ज्यादा नहीं है जैसे कि अमेरिका या जर्मनी की तरह, लेकिन ठीक है, पुर्तगाल जैसी सैलरी तो अप्रोक्सीमेटली मिल जाती है। तो है ना, ये जरूर याद रखिएगा कि ब्राजील की जो सैलरी है वो आपको 500-700 डॉलर ही मिल सकती है अप्रोक्सीमेटली, है ना, प्लस माइनस की बात नहीं कर रहा हूं मैं, अंदाजे से कह रहा हूं। तो अगर आप रातों रात अमीर बनने की तलाश में हैं तो ब्राजील मत आए। लेकिन अगर आप एक मजबूत नेशनलिटी लेना चाहते हैं, जल्दी लेना, क्योंकि देखिए कई लोग भारत छोड़ करके कई देशों में जा रहे हैं। जैसे कि सबसे ज़्यादा लोग पुर्तगाल जाते हैं। क्यों जाते हैं? नेशनलिटी लेने के लिए। पुर्तगाल में कोई बहुत सैलरी नहीं मिल रही है आपको। ऑफिशियल सैलरी कुछ 800 यूरो की है और वो भी लोगों को नहीं मिलती है, है ना। तो शुरुआत के समय में तो क्या होता है कि आप 500-600 यूरो में काम कर रहे हैं। कई लोगों ने तो मुझे बताया, क्योंकि बताया कि वो बिना पैसे के भी काम कर रहे हैं ताकि बस उनका टैक्स भरा जाए, क्योंकि पुर्तगाल में हर महीने आपको 310 यूरो का टैक्स जाना जरूरी है और जब तक वो टैक्स आपके जाएंगे नहीं आपको टीआरपी का कार्ड नहीं मिलेगा, और जब तक वो टैक्स पूरे पांच साल तक आप देंगे नहीं आप पासपोर्ट अप्लाई नहीं कर सकते। पासपोर्ट अप्लाई करने के बाद भी कई साल लगते हैं, तो आपके ढेरों साल लग रहे होते हैं। और आप सोचिए अगर आपकी उम्र 35-40 साल है और अगर आप ये सात आठ दस साल अगर पुर्तगाल में देंगे तो फिर आपकी जिंदगी शुरू क्यों, क्योंकि पुर्तगाल में रहने कोई नहीं जा रहा, हर आदमी जा रहा है पुर्तगाल में सिर्फ इसलिए कि उसको एक पासपोर्ट मिल जाए, उसके बाद वो किसी अच्छे मजबूत देश में शिफ्ट हो जाए। लेकिन अगर आपकी उम्र वैसे ही बढ़ चुकी है तो आपके लिए वो देश नहीं है, है ना। तो मैं आपको ये जरूर आपको सलाह दूंगा मेरे दोस्त कि अगर आपके पास समय कम है या आप एक नए स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो शायद आपको ब्राजील बहुत काम आने वाला है, है ना। तो आप अगर जॉब की तुलना में आना चाह रहे हैं तो ब्राजील मत आइए, ब्राजील में बहुत ज्यादा तनख्वाहें आपको नहीं मिलने वाली हैं और भाषा की तकलीफ भी आपको होने वाली है, जैसे आपको पुर्तगाल में भी होती है, जैसे कि आपको बाकी देशों में होती है, वो तकलीफ भी शुरुआत में आपको झेलनी पड़ेगी। तो आप इस मानसिकता से और इस मकसद से आइए कि आप किस डेस्टिनेशन में आगे बढ़ने वाले हैं और सुरक्षा की टेंशन मत लीजिए। सही शहर का अगर आप चुनाव करेंगे तो आपको सुरक्षा में कोई भी तकलीफ नहीं होने वाली है। हाँ, अगर आपने गलत शहर चुन लिए तो आपको, हाँ, लेकिन जो जो सुरक्षित शहर हैं वो बाकी शहरों की तुलना में महंगे हैं। महंगे होने का फायदा और नुकसान ये भी है कि रहना खाना भी महंगा है, लेकिन अगर आप कोई काम करते हैं तो तनख्वाह भी ज्यादा बाकी शहरों की तुलना में आपको इन महंगे शहरों में मिलेगी, या फिर अगर आप बिजनेस करते हैं तो भी आप ज्यादा पैसे कमाएंगे। तो ये तो एक बात हो गई। मैं कई ऐसे लोगों से मिला हूं जो सालों से ब्राजील में रह रहे हैं और वो सेफ हैं, सुरक्षित हैं और बहुत ही प्रसन्न हैं। निजी तौर पे मैंने ब्राजीलियन लोगों को देखा है, वो बहुत ही पोलाइट होते हैं और बहुत ही अच्छे से आपसे बातें करते हैं। गुजरते वक्त भी अगर आप किसी रास्ते में किसी से गुजरते हैं तो भी एक दूसरे को आप नमस्ते या नमस्कार जो पुर्तगीज भाषा में की जाती है वो जरूर करते हैं, अनजाने को भी करते हैं। तो बड़े पोलाइट और बहुत ही वेलकमिंग लोग ब्राजीलियन, निजी तौर पे मैंने ये समझा है। अब कई ऐसे लोग हैं, देखिए आप कौन से लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो, आप कई ऐसे लोग हैं जिसको डोंकी की जरूरत पड़ रही है। आप यूरोप जा रहे हैं, लगभग लगभग डोंकी लगा रहे हैं आपको, वो इलीगल काम है, आप इस चक्कर में मत पड़िए, उसका कोई फायदा भी नहीं होना है। इलीगल अगर आप यूरोप जाते हैं, उससे अच्छा ब्राजील पहुंचे। ब्राजील का पासपोर्ट आपको पूरे यूरोप की वीजा फ्री एंट्री देगा और इस पूरे प्रोसेस में आपको एक साल का ऑफिशियल टाइम है, अगर थोड़ा ज़्यादा भी लग गया तो दो चार महीने और ज़्यादा लगेंगे, और उससे ज़्यादा क्या होगा। तो इतनी जल्दी में जो पासपोर्ट आपको पूरे यूरोप की वीज़ा फ्री एंट्री देगा। ब्राज़ील के पासपोर्ट के साथ अगर यूरोप घूमने जाएँगे तो आपको किसी भी देश में जाने में मनाही नहीं होने वाली है। और इवन ब्राज़ील के पासपोर्ट में आने वाले समय पे ऐसा सुना है मैंने कि शायद अमेरिका और, और कनाडा भी वीज़ा फ्री हो जाए, अभी तो नहीं है, लेकिन वीज़ा आसानी से इनको मिल जाता है, बहुत तकलीफ नहीं होती। तो आप ब्राज़ील को ऐड कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, अपने डिज़ाइन में। अपनी ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा है ब्राज़ील। मेडिकल की सुविधाएँ मैंने निजी तौर पे देखी हैं, बहुत अच्छी हैं। तो ये वो जो लोग हैं वो समझ के रखिएगा, है ना। बिल्कुल अमित जी कह रहे हैं I am here for six years living and working in Brasilia capital, it's very safe in the IT sector. देखो एक भाई हैं अमित जी जो कि ब्राजीलिया में रह रहे हैं, बताइए भारतीय हैं, छह साल से रह रहे हैं। अब आप बताएँ कि वो सेफ है या सुरक्षित है। एक और शहर उन्होंने बताया ब्राजीलिया, है ना। तो आप समझें बहुत सारे शहर हैं जहां पे सेफ और सुरक्षित तौर पे रहा जा सकता है, है ना। भाई मुझे, कई भाई मुझे कहते हैं कि ब्राजील में वर्क कैसे करें, स्टडी और बिजनेस। देखो दोस्त, स्टडी भी कर सकते हैं। ब्राजील में पहले स्टडी स्टूडेंट जो है, फॉरेन स्टूडेंट जॉब नहीं कर सकते थे, अभी रिसेंटली। पर याद रखिएगा मेरी जितनी भी सलाह है दोस्तों, ये मेरा अनुभव है। जब आप अपनी जिंदगी में लाएं तो अपनी जिम्मेदारी से लाएं, अपनी रिसर्च या कानूनी सलाह किसी वकील से जरूर ले लीजिएगा। तो मेरी जानकारी के हिसाब से अब जो फॉरेन स्टूडेंट्स हैं वो जॉब भी कर सकते हैं ब्राजील में, तो वो आपको एक अच्छा रूट हो सकता है। अगर आप ब्राजील में एज ए स्टूडेंट आए और स्टूडेंट आकर के आप ब्राजील में पढ़ाई करें, साथ में नौकरी भी कर सकते हैं। और ब्राजील में आप ये कहेंगे कि तत्काल पीआर कैसे मिलता है। तत्काल एक चीज, सबसे एक चीज बहुत महत्वपूर्ण बता दूं प्लीज, क्योंकि मैं हमेशा कहना चाहता हूं, जितने भी मेरे वो दोस्त हैं, कौन से लोग, खासतौर से पाकिस्तानी जो हमारे भाई हैं और बांग्लादेश के जो भाई हैं, उन सभी से एक गुजारिश है प्लीज, जब भी आप ब्राजील पहुंचें तो कृपया असाइलम ना लें। अगर आप झूठा असाइलम लेते हैं जिसका कोई मतलब नहीं है, तो उसके बाद आपको वो जो एक साल वाला प्रोग्राम नहीं मिलेगा। असाइलम लेने वालों को तो चार चार साल, पता नहीं उससे भी ज्यादा समय लगता है। तो प्लीज जितने भी मैंने सुने हैं, देखे हैं और जाने हैं, पाकिस्तानी भाई और बांग्लादेशी भाई, वो क्या करते हैं कि ब्राजील में असाइलम बहुत आसानी से मिल जाता है और वो फटाक से पहुंच करके असाइलम मांग लेते हैं, लेकिन उसके बाद आप कई सालों के लिए अटक जाते हैं। तो आप किसी अच्छे वकील को करके आने से पहले तैयारी करके आइएगा, आपको असाइलम नहीं लेना है झूठा, नहीं तो आप बहुत लंबा समय बिताएंगे और आपको कोई फायदा नहीं होगा। आप वकील की सलाह लीजिए और वकील जो है आपकी कुछ विशेष परिस्थितियों में, जिन परिस्थितियों में जिसे फैमिली रियूनियन कहा जाता है। अगर आप ब्राजीलियन किसी बेबी के फादर हैं, मतलब आप किसी भी देश के हो मगर आपके बच्चे का जन्म ब्राजील में हुआ है, तो आपको तत्काल पीआर मिल जाता है। या फिर अगर आपने ब्राजीलियन से शादी की है तो भी आपको तत्काल पीआर मिल जाता है। और अगर आप ब्राजील में एक नया कानून भी है जिसे स्टेबल यूनियन कहा जाता है, जिसके तहत अगर आप किसी ब्राजीलियन नागरिक के साथ में एक परिवार बनाते हैं, मतलब साथ रहने की बातें करते हैं, और साथ रहना शादी करना नहीं है, चाहे आप अपने देश में शादीशुदा हो चाहे आपके बच्चे हों, लेकिन आप एक ब्राजीलियन नागरिक के साथ ये तय करते हैं, साथ में मिलकर के एक स्टेबल यूनियन बनाएँगे, और स्टेबल यूनियन के लिए आपको किसी मैरिज करने की जरूरत नहीं है, इवन आपको लड़की की जरूरत भी नहीं है। अगर आप लड़के हैं तो आपको लड़की की जरूरत भी नहीं है, आप किसी दोस्त के साथ भी बना सकते हैं या दो लड़कियाँ भी साथ में स्टेबल यूनियन बना सकती हैं। और उसके लिए सिंपल एक नोटरी डिक्लेयर, एक वकील की जरूरत जरूर पड़ेगी आपको, नोटरी डिक्लेरेशन और दो तीन कागजों की जरूरत पड़ती है। अगर आप वो करते हैं तो वो भी आपको ब्राजील में तत्काल पीआर देता है और उसके कारण भी आप एक साल में नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप तो बस आपको इस विषय के लिए कुछ विशेष राज्यों में जाइएगा जहाँ पे थोड़ी ज्यादा आसानी होती है। और उसके अलावा यह भी ध्यान रखिएगा कि आपका वकील बहुत मजबूत हो, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ब्राजील के लिए। और आप ब्राजील में आने के बाद में किसी भी वीजा से ब्राजील पहुंचे तो भी आप ब्राजील में अपने वीजा को कन्वर्ट कर सकते हैं, चाहे आप टूरिस्ट वीजा पे आ रहे हो, चाहे आप स्टूडेंट वीजा से आ रहे हो या बिजनेस वीजा से आ रहे हो। तो आप जिस भी वीजा में ब्राजील में आ रहे हैं उसके बाद वो आप अगर टर्म्स एंड कंडीशन पूरी करते हैं तो आप उसे पीआर में कन्वर्ट कर सकते हैं, और वो पीआर आपका अगर सही कंडीशन के थ्रू है तो आप एक साल में नेशनलिटी अप्लाई भी कर सकते हैं। पर ब्राजील में एक चीज जरूर याद रखिएगा कि किसी अच्छे वकील की तलाश जरूर कर लीजिए। तो आप मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या मैं आपको ये सर्विस बेचना चाहता हूं? नहीं, मेरी जो जानकारी आपको मिल रही है, मैंने जो सब चीजें आपको बताई ये मुफ्त में बताई हैं। और बस आप ये जरूर याद रखिए। और पिछले दिनों मुझे दुख किस बात का हुआ है, दुख इस बात का हुआ है दोस्त कि सिर्फ एजेंट, मतलब अगर दस, मतलब अगर मुझे आप ये समझ लीजिए कि हर एक घंटे में दस आदमी मुझे अगर फोन कर रहे हैं तो दस में से छह असली लोग हैं तो चार एजेंट हैं। और ये सभी एजेंटों ने, अब वो बदमाश एजेंटों ने ब्राजील का वीडियो और उसको बना के बेचना भी शुरू कर दिया। अब आप समझ लीजिए कि अगर इस प्रोसेस में दस हजार डॉलर भी नहीं खर्च हो रहे हैं तो वो इंडिया में उनसे लाखों रुपए चार्ज कर रहे हैं सिर्फ ब्राजील के नाम से। तो आप ये सभी ध्यान रखिए मेरे दोस्तों कि इन एजेंटों के चक्कर में मत रहिए, ये सिर्फ आपको बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं। मेरा इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि आपको सीधा रास्ता मिले, आपको मुफ्त में वो जानकारी मिले कि आप आगे बढ़ सकें। उसके बावजूद अगर आप ये चाहेंगे कि आपको मैं बताऊं कि कौन अच्छा वकील हो सकता है, लेकिन वो कोई ज़रूरी नहीं है, आपकी इच्छा है, तो अगर आप मुझे कहें तो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं। लेकिन याद रखिए, मेरे वकील सिर्फ बातें करने के लिए, विंडो शॉपिंग के लिए नहीं है। तभी आप उनसे बात कीजिएगा जब एक्चुअल में आप करना चाहते हैं, क्योंकि वैसे भी वो भारतीय क्लाइंट्स को ज़्यादा नहीं काम कर रहे हैं, वो ज़्यादा करके रशियंस के लिए काम कर रहे हैं या, या जो यूरोपियंस के लिए काम कर रहे हैं। तो अगर आपको वाकई उनसे कोई काम हो तो ही कीजिएगा, नहीं तो बहुत अच्छा है, आप अपनी ज़िंदगी जो है आराम से, सुकून से आप अपने हाथ से खुद भी काम कर सकते हैं। ठीक है मेरे दोस्त, तो ये सभी जानकारियां हैं और ख़ास तौर से बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है, वो बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन ये है कि असाइलम मत लीजिएगा, आप फंस जाएंगे। दूसरी बात, अच्छा वकील लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरी बात है, एजेंटों के चक्कर में मत पड़िए। अभी हर एजेंट ने हमें कॉपी करके अपना वीडियो बनाना शुरू कर दिया। वो इतने बेशर्म एजेंट हैं, कई तो मुझसे बात करते हैं, हर चीज़ की जानकारी। मैंने पूछा तुम एजेंट हो? बोलते हाँ मैं एजेंट हूँ। तो बोला तुम ये किस लिए जानते हो? बोलते मैं इस चीज़ को बेचना चाहता हूँ। मैंने बोला तुम्हें शर्म नहीं आती? मैं ये वीडियो सिर्फ इसीलिए बना रहा हूँ ताकि लोगों को फर्स्ट हैंड जानकारी मिले, और जो आप ये इनसे जो डोंकी मारने के आप 80-80 लाख रुपए ले रहे हो, उनके ये काम मुफ्त में हो जाए, है ना। तो वो कहते हैं हमारा तो धंधा ही है इनसे पैसे कमाना, जब तक ये लोग ऐसे गधे रहेंगे हम पैसे कमा, ऐसे बेशर्मी से उन्होंने जवाब दिया। हम्म। तो आप ये समझिए मेरे दोस्त कि आप आ, इन बेवकूफ़ों के चक्कर में मत पड़िएगा, अपनी ज़िंदगी अच्छे से डिज़ाइन करें और आप किसी ब्राज़ीलियन ही लॉयर के साथ में काम करेंगे, किसी एजेंट के चक्कर में मत पड़िए, है ना। और आपको सीधे रास्ते का इस्तेमाल कीजिए, जो भी जानकारी की ज़रूरत है आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको कोई सवाल के जवाब की ज़रूरत है तो मेरा WhatsApp नंबर भी लिखा हुआ, आप मुझे डीएम कर सकते हैं और मैं मेरे अनुभव के हिसाब से, मेरे समय के हिसाब से आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। ठीक है मेरे दोस्तों, और ये ज़रूर आप समझिएगा। अमित जी कहते हैं student visa is not popular because of the language barrier, but it's a good destination for masters and research program. बिल्कुल अमित भाई, और ब्राज़ील में इनफैक्ट जो बड़े एक साल के प्रोग्राम है, ग्रेजुएशन प्रोग्राम है, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, और लॉन्ग टर्म जो लैंग्वेज कोर्स, याद रखिएगा लैंग्वेज कोर्स के नाम से शॉर्ट टर्म कोर्स में आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म एक साल का जो कोर्स है कोई अच्छा से कीजिएगा। और याद रखिए जो कोर्स है उसमें मिनिमम पर वीक का भी रूल है, मेरे ख्याल से 15 या 20 घंटे से कम का अगर शॉर्ट कोर्स होगा तो आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, और स्टूडेंट वीज़ा भी बहुत आसान नहीं है क्योंकि आपको पहले सीपीएफ बनाना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें, ब्राज़ील में ब्यूरोक्रेसी बहुत स्ट्रांग है, इसको मैं कबूल करूँगा। और ब्राज़ील में इवन आप अगर अच्छा आपका कनेक्शन नहीं तो आप तो इवन मोबाइल का सिम कार्ड ही नहीं ले सकते एज ए टूरिस्ट, है ना। मोबाइल का सिम कार्ड लेने के लिए भी आपको सीपीएफ नंबर यानी सोशल सिक्योरिटी नंबर की जरूरत पड़ती है। तो ये सभी चीजें मुझे भी समझनी पड़ी थी, है ना। तो आप ये जरूर समझ के रखिएगा। आप अच्छा, जितने लोग नौकरी की तलाश में हैं, देखो दोस्त प्लीज मुझसे मत मांगना, मैं आपके लिए नौकरी की मदद नहीं कर सकता। मैं सिर्फ मैक्सिमम आपको जो रास्ते मैंने समझे हैं उनकी मैं आपको नॉलेज दे सकता हूं, और अधिक से अधिक मैं आपको ये कर सकता हूं कि मैं किसी अच्छे वकील की का रिकमेंड कर सकता हूं। इसके अलावा मैं कुछ आपको नहीं जानकारी दे सकता, मैं आपके लिए नौकरी की तलाश नहीं कर सकता हूं, बिल्कुल उसके लिए मुझे माफी कीजिएगा, है ना। तो नॉलेज जो है वही मैं आपको दे सकता हूं, और या फिर मैं अच्छा वकील रिकमेंड कर सकता हूं। तीसरी बात है कि प्रैक्टिकल ऑन ग्राउंड रिपोर्ट दे सकता हूं कि सच में वाकई जो आपने ब्राजील के बारे में सुना है क्या वाकई वैसा ब्राजील है या नहीं है। इसके अलावा ज्यादा मैं आपको, यस अमित भाई बिल्कुल true, CPF is required for everything. और आमतौर पे सीपीएफ को बनाने का जो समय है आपके हाथ में आने में मुझे लगता है पंद्रह से बीस दिन लग जाते हैं, कभी-कभी उससे ज्यादा भी लग जाते हैं, है ना। तो आप सोचिए पंद्रह बीस दिन आप बिना मोबाइल फोन के हैं या है ना किसी भी चीज का मतलब आप ऐसा भी होता है, तो आपको किसी अच्छे वकील की जरूरत जरूर पड़ेगी। दूसरी मेरी बात यह है दोस्तों कि आप सभी को पता है कि मैं बेलारूस में रहता हूं। अगर आप जिंदगी की तलाश में हैं और आपको एक मजबूत पासपोर्ट नहीं ढूंढ रहे हैं पर अच्छी जिंदगी ढूंढ रहे हैं, तो बेलारूस बहुत अच्छी जगह है जहां मैं रहता हूं, जहां मेरा घर है, मेरा परिवार है, मेरे बच्चे हैं। तो बेलारूस के बारे में आपको हमेशा मैं जानकारी देता हूं, सालों से दे रहा हूं। तो उसके बारे में जब भी आपको जानकारी चाहिए होगी आप मुझे कह सकते हैं। पर मेरे जो युवा साथी हैं जो एजेंटों को लाखों रुपए दे रहे हैं, जो एजेंटों पे लुट रहे हैं, डोंकी में अपनी जान खराब कर रहे हैं, उसकी जरूरत नहीं है। ब्राजील में कानूनी तौर से रहा जा सकता है, कानूनी तौर से पीआर लिया जा सकता है, और उसमें इतने खर्चे नहीं होते जितने आप डोंकी वालों को देते हैं। अगर आप वकील, अच्छे वकील को भी, महंगे वकील को भी करोगे तो भी आपको इतने पैसे नहीं खर्च होंगे। तो आप ये जरूर याद रखिएगा, ब्राजील अच्छा है। और ब्राजील को कचरा मत करना मेरे दोस्त, गंदा मत करना प्लीज। मतलब जो गंदे एजेंट हैं इन सभी से मतलब गुजारिश है कि यार आप अपनी जिंदगी जो आप कचरा कर रहे हो दुनिया में, वो ब्राजील में मत करना, है ना, वो मत करना प्लीज। मतलब ब्राजील बहुत अच्छा है और अभी भी ब्राजील में बहुत सारे भारतीय नहीं है, देसी नहीं है, और अभी भी भारतीयों की इज्जत अभी खराब नहीं हुई है। तो प्लीज ये अपना कचरा मत भेजना प्लीज। मतलब वो कचरा करना, लोगों को लूटना खसोटने का काम प्लीज मत कीजिएगा आप लोग, है ना। तो वो आप सभी के लिए गुजारिश है आप सभी के साथ में। और किसी भी जानकारी की ज़रूरत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और मुझसे जानकारी पूछने के लिए आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जितना समय होगा उस हिसाब से ही मैं आपको जानकारी देने की कोशिश करूँगा। तो जब भी ब्राज़ील जाएँ तो कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखें, असाइलम न लें, वो फालतू है और आपके समय खराब करेगा, उसके बाद आप अटक जाएँगे, है ना। उसके आप दूसरी बात यह है कि किसी अच्छे वकील को लीजिएगा और किसी देसी या किसी अरबी या इस तरह के देशों के वकीलों के नाम पे कंसल्टेंट जो बैठे हैं उनसे दूर रहिएगा, ये आपके पैसे खराब करने वाले हैं। आप किसी लोकल वकील की तलाश में रखिएगा, कोई ज़रूरी नहीं कि वो आपकी भाषा बोलता हो, लेकिन उसे उसका कनेक्शन और पावर बहुत महत्वपूर्ण है ब्राज़ील में, तो वो भी ध्यान रखिएगा। हम्म। कई साथी मुझसे पूछते हैं जैसे क्या अर्जेंटीना बेहतर है? बिल्कुल, अर्जेंटीना आपके लिए कब बेहतर है? जब आप बाहर में कमाई कर रहे हैं, मतलब आप अगर आप ऑनलाइन इनकम कर रहे हैं तो अर्जेंटीना में आपके पैसे बढ़ जाते हैं, क्योंकि वहां पे क्राइसिस के कारण में। तो अर्जेंटीना सस्ता है रहने के लिए अगर आप बाहर में डॉलर में कमा रहे हैं, है ना। एक भाई पूछते हैं क्या बेलारूस में टूरिस्ट वीजा पे आकर के लॉन्ग टर्म वीजा अप्लाई कर सकते हैं? नहीं दोस्त, टूरिस्ट वीजा जो है टूरिज्म के लिए ही है और टूरिस्ट वीजा से आप उसे बिजनेस में या जॉब में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। टूरिस्ट वीजा मैक्सिमम तीस दिनों तक के लिए हो सकता है और तीस दिनों में आपको किसी भी हाल में वापस जाना होगा और टूरिज्म वीजा को वर्क में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता या बिजनेस में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। बेलारूस की बात कर रहा हूं, ब्राजील में किया जा सकता है, है ना, बेलारूस में नहीं किया जा सकता। तो ये जरूर याद रखिएगा, है ना। ये कुछ जानकारियां थी आपके लिए। आपको अगर किसी भी सवाल के जवाब की जरूरत हो तो आप मुझसे जरूर पूछ सकते हैं बिना किसी पैसे चुकाए हुए। लेकिन बस जवाब देने में मुझसे देर होती है तो मुझसे माफ कीजिएगा, है ना। माफ इसलिए कीजिएगा क्योंकि जितना समय होता है उस हिसाब से ही मैं आपको जवाब देने की कोशिश करता हूं। और वो जो लोग हैं, देखो बहुत सारे स्ट्रक्चर हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो कानूनी रास्ते हैं दुनिया के लिए। आप अगर अब आप सोचिए कोई एक बच्चा बैठा हुआ है भारत में, दिल्ली में, हरियाणा में, पंजाब में, साउथ में, राजस्थान में बैठा हुआ है, उसके सभी वीजाज रिजेक्ट हो गए हैं, उसको कनाडा भी रिजेक्ट हो गया, उसको ये, तो उसका कोई रास्ता नहीं बचता, तो वो क्या करे? उसके लिए भी ये रास्ता है, है ना। तो आप ये जरूर याद रखिएगा। ढेर सारे लोग मुझसे लाइव वीडियो में आना चाहते हैं और बातें करना चाहते हैं। मैं देखता हूं कि कौन-कौन है मेरे साथ में और कौन-कौन से मेरे साथी हैं जिनको मैं पहले से जानता हूं। मुझे नहीं पता मेरे दोस्त आप सभी को क्या क्या मैं आपके साथ में जानकारी दे सकता हूं, लेकिन मैं आप सभी को जानकारी देने की जरूर कोशिश, कोशिश करूंगा, है ना।
बिल्कुल मेरे दोस्त, अगर आपको किसी को बेलारूस के बारे में एक भाई मुझसे पूछ रहे हैं कि कैसे करते हैं, तो आप मुझे डीएम कीजिएगा मेरे दोस्त, मैं आपको पूरा स्ट्रक्चर बताऊंगा। देखिए बेलारूस के बारे में मैं कल हर संडे को लाइव वीडियो में बताता ही हूं। आज का जो यहाँ का जो टॉपिक है वो ब्राजील है। बेलारूस के बारे में आपको संडे को मैं जरूर बताऊंगा, लेकिन अगर आपको और निजी कुछ जानकारी चाहिए आप मुझे डीएम कीजिए, आप WhatsApp पे मैसेज कीजिए और मुझे कॉल करिएगा WhatsApp पे, मैं जरूर बताने की कोशिश करूंगा बेलारूस के बारे में। उसका पूरा प्रोसेस ही अलग है, पूरा सिस्टम ही अलग है बेलारूस का, तो वो जानकारी मैं आपको जरूर दूंगा। हम्म। अब जैसे राहुल जी कहते हैं, I have three refusals from Europe, kindly guide. अब ऐसे जो लोग हैं जो अटके हैं, अब इनके पास क्या रास्ता बचता है? एजेंट इन्हें कहते हैं तुम डोंकी मार लो, डंकी मार लो, तुम 15-20 लाख रुपए तुम दोगे, उसके बाद तुम्हें रास्ते में 25 बार तुम्हें जेल में भेजा जाएगा, तुम पे कुत्ते छोड़े जाएंगे। उससे अच्छा यह है कि आप अपना आइडिया चेंज करें। सोचिए आप ब्राजील का पासपोर्ट आपके पास हो, उसके बाद तो आपने बदकानूनी बदल दिया ना, अब आप वीजा नहीं मांग रहे हैं, आपके पासपोर्ट ही इतना मजबूत है, आप टेबल पर रखेंगे इमिग्रेशन ऑफिसर के, तो आपको यूरोप में घुसने से कोई रोक नहीं सकता। अब आप समझ रहे हैं, आपको इस चक्कर से पड़ने की जरूरत ही नहीं है। तो अगर आप हम्म तो अगर आपको ये समझ में, रास्ते समझ में नहीं आ रहा है तो आप इन सभी रास्तों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। देखो दोस्त, ब्राजील एक अच्छा देश है, लोग बहुत अच्छे हैं, और अगर आप पुर्तगाल में नौकरी कर रहे हैं तो उतने पैसे तो आप ब्राजील में भी कमा सकते हैं, है ना। लेकिन पुर्तगाल में उसी पासपोर्ट को देखो, पुर्तगाल का कानून क्या कहता है कि पहले तो यह था कि जब आपका आईडी आए तब उसके 5 साल शुरू होते थे। अभी रिसेंटली उन्होंने बोला कि जब से आपके ने डॉक्यूमेंट लॉक किए, डॉक्यूमेंट लॉक करने में आपको कितना समय लगता है मुझे नहीं पता, आप हो सकता है 1 महीने में करें, हो सकता है 5 महीने में करें, तो वो जो समय है उसके बाद आपका टाइम शुरू होगा। टाइम शुरू होने के बाद आप जब पासपोर्ट अप्लाई करेंगे, पासपोर्ट अप्लाई करने के लिए भी आपको उन पूरे 5 साल तक हर महीने का टैक्स चुकाना है जो कि 310 यूरो है। तो 5 साल में आप कितने, 310 यूरो के हिसाब से कितना होता है, एक साल में 4000 यूरो। तो 5 सालों में 20,000 यूरो का टैक्स अगर आप चुकाएंगे पुर्तगाल में, नहीं चुकाएंगे तो नहीं मिलेगा, तब आप पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं, और उसके भी 2-3 साल लग जाएंगे आपको पासपोर्ट हाथ में आने में। आप समझ रहे हैं, आप 20,000 यूरो का तो टैक्स आपको चुकाना है। हम्म तो ये सभी चीजें आपको समझने की जरूरत है, है ना। वो बहुत भी ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों, क्योंकि और यहां पे अगर आप इस विशेष प्रोग्राम से आते हैं, फैमिली यूनियन के प्रोग्राम में, अगर ब्राजील में, तो आपको ये टैक्स वैक्स के झंझट से आप बच जाते हैं, इन सब चीजों की जरूरत आपको नहीं होती। उसके अलावा जो लोग का परिवार है उनके लिए भी बहुत अच्छा है, इवन है ना, तो ये जरूर ध्यान रखिएगा।
ब्राज़ील का पासपोर्ट और पीआर कितने अरसे लगता है? बिल्कुल भाई, मैं आपको वही बताया कि इस प्रोग्राम में आपको पीआर तत्काल मिल जाता है। तत्काल मतलब दो से तीन महीने लगते हैं। अच्छा वकील आपने किया तो। और वकील का बहुत असर होता है। अगर आपने गलत वकील किया तो उसको अपॉइंटमेंट ही छः छः महीने और साल साल भर नहीं मिलती है। तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, सही वकील कीजिए, वो आपको बहुत सारी चीज़ों में मदद करता है, वो आपको आपके पीआर में मदद करता है। जब आप पासपोर्ट लेते हैं तो आपको पुर्तगीज प्रोफिशिएंसी की सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, उसकी भी मदद करेगा। सभी चीज़ों के बारे में वो आपको कंसल्टेंसी और गाइड करेगा। तो सही वकील बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, ज़रूर ध्यान रखिएगा। और खुद कीजिए मेरे दोस्तों, किसी चीज़ की जरूरत नहीं। आप चाहें तो टूरिस्ट वीज़ा पे आएँ, आप चाहें तो स्टूडेंट वीज़ा पे आएँ और आप ब्राज़ील पहुंचने के, लेकिन बस ब्राज़ील लीगली पहुंचेगा, इलीगल मत पहुंचेगा। और चौथी बात, असाइलम मत लीजिएगा जो ये गधे करते हैं, है ना। मुझे बेलारूस देखना है, इसके लिए बिल्कुल दोस्त आप बेलारूस घूमना चाहते हैं, लेकिन याद रखिए कि वो सभी साथी जो बेलारूस घूमना चाहते हैं उनके लिए यही गुजारिश है कि आपका सीधा रास्ता है, क्योंकि बेलारूस में जो लोग आपको जो एजेंट कह रहे हैं ना कि पहुंच जाओ और उसके बाद आप पैदल यूरोप चले जाओगे, वो आपको फंसा रहे हैं। बेलारूस में ज़िंदगी खराब हो जाएगी आपकी। बेलारूस में करप्शन तो है नहीं, तो आप जुगाड़ नहीं कर सकते, और बेलारूस सीधे आपको डिपोर्ट करता है, और अब तो जेल भी हो रही है। और अब आपको, और अगर आप रशियन वीज़ा से बेलारूस जा रहे हैं तो अब वो बेलारूस आपको डिपोर्ट करने की जगह रशिया के हवाले कर रहा है। आप ये ज़रूर याद रखिएगा। तो ये जो झूठ बोल करके और फर्जी वाला कार्यक्रम मत कीजिएगा मेरे दोस्तों, है ना। और साथ में उन धोखेबाज एजेंटों से बच के रहिएगा जो नकली इंस्टाग्राम पे रील बना बना करके और अपनी नकली रईसी दिखा रहे हैं आपको, उनके चक्कर में मत पड़िएगा, क्योंकि वो आखिरी में आपसे ही पैसा कमा करके आपको बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं, आपको नॉलेज नहीं देना चाह रहे हैं। और क्योंकि आपको नॉलेज ना मिले और आप मुसीबत में फंस जाएं, तो याद रखिएगा उन झूठे और नकली जो एजेंट हैं उनसे बच के रहिए जो इंस्टाग्राम पे रीलें बना बना करके आपको ठगने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। तो मेरे दोस्त आप ये जानकारी रखिएगा, है ना। और अच्छा, बेलारूस के बारे में जो कई लोग मुझसे पूछते हैं, अगर आपके पास शेंगेन वीज़ा है तो आप बेलारूस 30 दिनों के लिए, मल्टीपल एंट्री वीज़ा होना चाहिए शेंगेन का आपके पास में, तो 30 दिनों के लिए आपको वीज़ा फ्री एंट्री मिलती है मेरे दोस्त, आपको वीज़ा अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है, है ना। आ, कोई भाई पूछते हैं बेलारूस मास्टर स्टडीज के लिए आना चाहिए फॉर इमिग्रेशन? नहीं दोस्त, बेलारूस में आप इस एज ए स्टूडेंट जॉब नहीं कर सकते हैं, पार्ट टाइम जॉब भी नहीं कर सकते, इलीगली भी नहीं कर सकते, तो कोई भी फायदा नहीं है। इमिग्रेशन पर्पस के लिए नहीं आइएगा बेलारूस। अगर आपको आना है तो दो चीज़ें के नाम से आइए, या तो आप एक वेल सेटल हो और एक अच्छी ज़िंदगी की तलाश में हो, ज़िंदगी को रीस्टार्ट करना चाहते हो, परिवार बनाना चाहते हो, और या फिर आप कोई बिजनेस करना चाहते हो। जॉब की तलाश में बेलारूस मत आइए, आपको तनख्वाहें कम मिलेंगी या आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे। तो बेलारूस सिर्फ जिंदगी के लिए अच्छा है, नौकरी की तलाश के आने के वालों के लिए अच्छा नहीं है। हम्म। और चौथी बात यह है कि ब्राजील में जॉब के बारे में मुझसे मत पूछिएगा, मैं आपको सिर्फ जो कानूनी रास्ते हैं उसके बारे में बताऊंगा। जॉब आपको अगर आप पहुंचेंगे, जब आपको पीआर मिलेगा तो आपको खुद ढूंढनी पड़ेगी, है ना, तो वो जरूर याद रखिए। हाँ, तो ये जरूर समझ के रखिएगा। बाकी अगर आपको किसी भी जानकारी की जरूरत है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं या WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं, मुफ्त में, मुझसे कोई, मुझे आपको कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है। लेकिन बस अगर डिले होता है आपको जवाब में तो बुरा मत मानिएगा। मैं धीरे धीरे, जो कि हजारों की संख्या में मेरे पास में मैसेजेस हैं, वो मैं उनका जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं। लेकिन मेरा मकसद यह है कि जो बच्चे कहीं हैं, किसी गांव में, किसी शहर में, उनके सपने हैं कि वो विदेश में जाके सेटल हों, मगर उनको कोई सीधी रास्ते और सीधी जानकारी नहीं देता। तो मेरा मकसद है कि मैं उनको सीधे रास्ते बताऊं, जो कि ऐसी चीजें, देखिए जिंदगी में कई सारे लाइफ हैक होते हैं, है ना। बचपने में मेरी उम्र के जो लोग हैं वो जानते हैं कि बचपने में एक सुपर मारियो का गेम होता था। सुपर मारियो में आपको हर किसी से लड़के जाना होता था या फिर आप ऊपर चढ़ जाते थे और ऊपर से शॉर्टकट मार लेते थे। देखिए जिंदगी छोटी है, आपके पास लड़ने का समय नहीं है, जिंदगी बीती जा रही है। अगर आप लड़ते रहेंगे हर किसी से तो आपके पास इतने कोई करोड़ों साल का जीवन नहीं है कि आप आगे पार कर पाएंगे। तो अगर आपके पास में समय कम है तो शॉर्टकट है। शॉर्टकट मतलब सीधे रास्ते हैं, हैक है, जिंदगी के भी हैक हैं और जिंदगी ऐसी ही चल रही है। आप याद रखिए मेरे दोस्तों, आपको जो जिंदगी जिस तरीके से बताई जा रही है और आपको जो सफलता की जो डेफिनेशन बताई जा रही है वो सच नहीं है। आज सफल होना या अमीर होने का, का, का डेफिनेशन क्या है? आप जिस, जैसे मैं एक एप्पल का मोबाइल फोन इस्तेमाल कर रहा हूं तो लोगों को बता दिया कि ये मोबाइल फोन आपके पास हो या एक अच्छी कार हो, है ना, या आप किसी रेस्टोरेंट में जाके मछली सालमन फिश खा रहे हैं तो वो अपने आप को अमीर समझते हैं, जबकि ऐसा नहीं, एक बहुत छोटा सा हिस्सा है। देखिए आज से कुछ साल पहले ये सभी चीजें नहीं होती थी, तब क्या अमीर नहीं होते थे? अमीर होना एक अलग चीज है मेरे दोस्तों, याद रखिएगा। ये सब छोटी छोटी चीजों में आपको बहलाया फुसलाया और बेवकूफ बनाया जा रहा है और आप इसे ही अमीर बनना समझते हैं। अमीर बनना ये नहीं है, अमीर बनने का डेफिनेशन अलग है, सच्चाई अलग है। तो एक माया जाल है जो आपको बेवकूफ बना रहा है और उस माया जाल का फायदा ये एजेंट उठा रहे हैं, आपको अलग चीजों का को दिखा के और आपको वो सफल होने की तैयारी कराते हैं। तो उन सब चीजों में मत पड़िए, जिंदगी के रास्ते ढूंढिए, आपको रास्ते ढूंढने की जरूरत है और हर चीजों का रास्ता है। अगर भगवान ने कोई मुसीबत बनाई है तो उससे बचने का रास्ता भी बनाया है।
अगर कोई समस्या है तो उससे निकलने का समाधान भी है, अगर कोई ताला है तो उसकी चाबी है, बिना चाबी के ताला नहीं होता। ये याद रखिएगा, अगर आपकी जिंदगी में कोई समस्या है तो उससे निकला जा सकता है। याद रखिए, हर किसी समस्या से निकला जा सकता है, हर किसी प्रॉब्लम से निकला जा सकता है। अगर आप किसी जगह में और किसी समस्या में बैठे हुए हो तो डरो मत और हारो मत, मरने की जरूरत नहीं है। आपकी समस्या का भी समाधान है, ढूंढो, हाथ पैर मारो, मिलेगा। और समस्या का समाधान अलग होगा, जो हर सबने सोचा है वो नहीं होगा। हर ताले की चाबी हर उस आसान जगह पे नहीं रखी होती है, ढूंढने की जरूरत है आपको। ढूंढिए मेरे दोस्त, जरूर मिलेगा रास्ता। और ये एजेंटों के या ब्रोकरों के चक्कर में मत पड़ना, इनका मकसद ही है आपको बेवकूफ। जैसे लोग कहते हैं ना कि ट्रेवल हिस्ट्री बनाओ, देखो दोस्त, ट्रेवल हिस्ट्री की आपको क्या लगता है आप ट्रेवल हिस्ट्री नकली बनाएंगे और वो काउंसिल बेवकूफ बनेगा? भाई ये काउंसिल जो होता है ना वो बहुत पढ़ा लिखा होता है और जो चीज़ आप नकली बनाते हैं उसको बहुत पहले समझ में आता है। ये एजेंट आपसे ट्रेवल हिस्ट्री क्यों बनवाते हैं? क्योंकि ये आपको अलग अलग वो पांच देशों के पैकेज भेजते हैं जो कि बहुत आसान है। इनका मकसद आपको वीजा दिलाना नहीं है, ये सिर्फ आपको कुछ ना कुछ बेचना चाहते हैं, है ना। तो आप ये जरूर मेरे दोस्त मेरे चीजों को ध्यान रखिएगा कि इन सभी के चक्कर में मत पड़ो मेरे दोस्त। सीधे रास्ते बनाओ, बहुत सारे सीधे और सरल रास्ते हैं, है ना। तो इन नकली एजेंटों से बच के रहना, ये कुछ भी नहीं है, इन्होंने कभी दुनिया देखी नहीं, समझ रहे हो, ये बाथरूम से ज्यादा बाहर निकले नहीं, ये सब लॉटरी पे काम करते हैं, है ना। वो सभी जो नकली ट्रायल मारते हैं, हो जाता है आपसे पैसे ले लेते हैं, आप समझ रहे हैं। नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, थोड़े पैसे तो भी तब भी मिल जाते हैं। तो इनके चक्कर में मत पड़ो मेरे दोस्त, सीधे रास्ते बनाओ। सभी रास्ते बंद हैं तो भी नया दरवाजा खुलेगा जिंदगी में, ये जरूर याद रखना, है ना। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में आप एक एक सभी आप सभी इंस्टाग्राम वाले साथियों से गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा यूट्यूब चैनल का लिंक ऊपर में है और उस पर मैं हमेशा वीडियोस डालता रहता हूं। और हर रविवार के दिन में मैं भारतीय समय अनुसार शाम को सात बजे मैं लाइव होता हूं आपसे बातें करने के लिए। तो वहां पे आप मुझे देख सकते हैं और मेरे बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरे यूट्यूब देखिए, यूट्यूब में बहुत सारी जानकारियां हैं मेरे दोस्तों, है ना। तो आप सभी को ध्यान देने की जरूरत है, बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है और अपने पैसे बचाइए, माता पिता के पैसे बचाइए। आप स्मार्ट हैं, आज का जमाना जो है टेक्नोलॉजी का जमाना है, आपको सभी जानकारियां मिल जाएंगी, ठीक है मेरे दोस्त, है ना। और हाँ, एक चीज और याद रखिएगा कि ब्राजील की टिकटें महंगी हैं, डेढ़ से दो लाख की टिकट आती है मेरे दोस्त, याद रखिएगा भारत से, तो वो भी एक महंगा है, इसलिए समझ के और सोच समझ के ही आप वहां पे सफ़र कीजिएगा, मगर एक नया रास्ता है जिसके बारे में आपको कोई भी नहीं बताता। ठीक है मेरे साथियों, आज मैं ज़्यादा समय आप सभी का नहीं लूँगा। अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिएगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और यूट्यूब चैनल पे हम आपके साथ में हर रविवार को रूबरू होंगे और बाकी जो बातें हैं वो हम आपके साथ में करेंगे। ठीक है दोस्तों, कोई भी सवाल का जवाब आप चाहते हो, बेशक आप मुझसे पूछिएगा, बेझिझक पूछिएगा। आपका भाई यहाँ पे बैठा हुआ है आपके साथ देने के लिए। मैं कोई बहुत बड़ा आदमी नहीं हूँ, ना मैं कोई बहुत अमीर आदमी हूँ, ना मैं कोई बहुत पावरफुल इंसान हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ। थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा पुराने समय से मैं इधर उधर घूम रहा हूँ तो थोड़ा सा ज़्यादा नॉलेज है। तो एक आम इंसान के रूप में, अपने साथी और दोस्त के रूप में मैं आपको जितनी भी मदद करने की कोशिश करूँगा, जानकारी देने की कोशिश। देखिए, मैं आपको कोई नौकरी दिला के, मैं कोई राजा महाराजा नहीं हूँ, जादूगर नहीं हूँ कि जादू की छड़ी घुमा दूँगा सब काम हो जाएगा, पर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा अनुभव ले रखा हुआ है, वो मैं आपके साथ में शेयर करने की कोशिश करूँगा मेरे दोस्त। ठीक है मेरे भाइयों, कोई भी सवाल हो पूछिएगा, बिल्कुल आपका भाई आपके साथ में बैठा हुआ है आपके सवालों के जवाब देने के लिए। ठीक है मेरे दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, दसवीं दानिया, और आप सभी को महाशिवरात्रि की शुभकामनाएँ। भगवान शंकर आप सभी पे कृपा बनाए रखें और आप सभी का भला हो, आप सभी को आपकी मनोकामनाएँ जो हैं वो पूर्ण करें भगवान शंकर। इसी शुभकामनाओं के साथ में जय हो प्रभु।